नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपको दोस्त हर्षी बिंसल आप सभी का स्वागत अपने इस चैनल मिस्टर ग्रोथ में फ्रेंड्स अगर आप 1000 की रेंज में अपने लिए कोई हैडफोन की तलाश कर रहे हैं जिसमें की एक अच्छी क्विल्टी का माइक भी हो तो I think आपको उसका solution इस वीडियो में मिल जाएगा फ्रेंड्स मैं आपको 50 तरह के headphone दिखा कर confuse नहीं करूँगा क्योंकि फ्रेंड्स मैं बहुत कम product के reviews के वीडियो मनाता हूँ क्योंकि फ्रेंड्स मुझे काफी company भी offer करती हैं क्योंकि जब इतने सारे subscriber हो याते हैं channel पर तो काफी company फ्री product भेजने के लिए भी त्यार रहती हैं कि मैं आपके लिए free product भेज देते हैं लेकिन आपको इसका review करना होगा अच्छे से तो friends मैं उनको clear cut एक ही बात कहता हूँ कि जैसा आपका product होगा मैं as it is उसको same बताऊंगा सभी viewers को तो friends उसके बाद उनका कोई भी reply नहीं आता यानकि हर company ये चाहती है कि मैं उसके बारे में अच्छा ही बोलूँ लेकिन मैं ये काम नहीं कर सकता तो friends जो भी product को मैं खुद के use करनी के लिए मंगवाता हूँ काफी तरह से उसको अच्छी तरह से verify करने के बाद वही मैं product की video बना कर आपके साथ share कर देता हूँ तो friends मैं आज इस video में इसके unboxing करूँगा इसके complete benefit आपको बताऊंगा कि क्या कुछ इसमें काफी ज़ा अच्छा दिया गया है इसकी quality कैसी है उससे पहले friends मैं आपको headphones के बारे में एक छोटी सी जानकरी देना चाहूँगा friends देखे जिसमें headphone के review करूँगा इस video में ये है friends JBL के in ear headphone यानि की total 3 variety होती है headphones की ये है in ear headphone यानि की जो कान के बिल्कुल अंदर तक लगते हैं और friends इसके बाद जो second category है वो है on ear headphone जिससे की सिरफ आपका कान का उपरी हिस्सा यहां से cover हो जाता है देखे friends ये है मेरे on ear headphones जो की काफी time पहले के पुराने हो चुके हैं वैसे देखे इससे सिरफ इतना हिस्सा कान का cover हो गया है तो ये है on ear headphone और third category के जो headphone है वो है over ear headphone यानि की कान बिल्कुल आपका इस तरह से cover इनसे हो जाता है ये देखे फ्रेंट्स ये है over ear headphone तो इस तरह से friends ये तीन variety आती हैं इसके इलावा आपको Bluetooth headphones वगएरा वो एक अलग different types होगी सबसे पहले friends हम JBL के इस in ear headphone की unboxing कर लेते हैं उसके बाद मैं live ही आपके सामने इसकी testing करूँगा यानि कि उसकी मैं videos की पिया speedly close कर दूँगा यानि कि live इसको test करके बताऊँगा कि इसका सारा total experience मेरा कैसा रहा तो मैं जल्दी से इस packing को पहले open कर लेता हूँ friends देखे इस तरह की packing आपको देखने को मिल जाती है काफी अच्छी तरह से JBL के दवारा इसको pack किया गया है अब हम देखते हैं कि इसके साथ हमें क्या क्या accessory मिलती है तो इसके back side पर दिया गया है यहाँ पर देखे friends यह कुछ user manual बगरा है यानि कि इसको हम side पर रख देते है और इसके इलाबा friends देखे इसमें आपको three types के अलग-लग यानि कि इसके cover मिल जाते हैं जो भी आप अपनी ear में लगाएंगी देखें दो तो इसके साथ में attached है और यह अलग से four piece आपको मिले हुएं यानि कि total three types के आपको इसके साथ cover मिल जाते हैं ear की shape के coding आप उसमें fit कर सकते हैं असानी से यहाँ पर एक back cover मिल जाता है हमें इसको हटा देते हैं अब हम इसको cover में से बाहर निकाल देते हैं और देखते हैं कि कैसी quality हमें इसकी सुनने को मिलती है friends आपने unboxing देख ली अब मैं इसको लगाकर use करके देखता हूँ इसके सारे function की यानि कि किस तरह से यह work करता है friends मैं ने JBL के इस in-ear headphone को अब अच्छे से try कर लिया है इसके सारे function अच्छे से try कर लिया है अब मैं friends आपको complete इसके benefit बता देता हूँ friends सबसे पहली बात तो मैं इसको 5 star rating दूँगा अब आप यह सोच रहे होंगे कि और भी काफी अच्छे अच्छे headphone आते हैं बिल्कुल आते हैं friends flip card पर अगर आप चेक करेंगे सबसे महेंगे headphone है 1,20,000 रुपे के और अगर आप Amazon पर चेक करेंगे तो जो सबसे महेंगे वाले headphone है वो है 9,86,000 रुपे के और जिस भी size की rubber को आप इसमें लगाना चाहें बड़ी ही असानी से आप इस headphone में इसको fit कर सकते हैं और friends इन headphone पर लगाने से पहले आपको इसका एक और secret पता होना चाहिए कि जो भी headphone आप use करते हों यानि कि इन earphone आप use करते हों तो उन पर friends देखें एक side L लिखा होता है और second side R लिखा होता है यानि कि left ear के लिए आपको वही use करना होता है और right ear के लिए आपको second वाला use करना होता है तो जैसे कि इसके front side पर लिखा गया है L and R, यानकी left and right, तो left वाला जो है, वो आपने left वाले ear में लगा लेना है, और right वाले को आपने right वाले ear में लगा लेना है, वो friends ये काफी ज़्यादा comfortable है, third benefit friends आपको इसका ये मिल जाता है, जो इसकी woofer quality है, यानकी sound की वो काफी ज़् देगी है, fourth benefit friends इसकी जो wire quality है, वो काफी ज़्यादा अच्छी है, fifth benefit friends इसका आपको ये मिल जाता है, इसका देखे friends जो ये mic वाला part है, इसमें आपको एक button मिल जाता है, उससे आप चाहें तो कोई भी call आया हो, उसको receive कर सकते हैं, या फिर किसी भी call को disconnect कर सकते हैं, इसके इ YouTube के लिए videos बनाते हैं, जा फिर आपको song वगारा record करने का शौक है, तो इसकी mic quality भी काफी जादा best दी गई है, friends मैंने JBL के इस headphone का complete review आपको दे दिया है, इसके जो भी benefit मिलते हैं, वो सब आपके साँ share कर दिये हैं, और friends मैंने इसको Amazon पर sale में purchase किया था, तब मेरे को इस पर purchase करना चाहें, जा JBL के another model वगरा चेक करना चाहें, तो वीडियो के description में आपको same इस earphone का link मिल जाएगा, वहाँ से आप online इसका price वगरा चेक कर सकते हैं, और friends अगर ये वीडियो आपको helpful लगी हो, अपना headphone with mic select करने के लिए, तो please वीडियो को like ज़रू कर दीजिएगा, अगर आपके साथ share करूँ, वह वीडियो आपकी मिस ना हो, और friends हम जल मिलेंगे किसी और नहीं वीडियो के साथ,